चलो तो भाई एक बारी बताना, आवाज़ आ रही है सभी को? गुड इवनिंग, सभी का स्वागत है। जल्दी से एक बारी पहले बताइए आवाज़ आ रही है। और ये आपकी स्क्रीन पे जो लिखा है ना, ये कुछ बेहतरीन चीज़ होने वाली है जो आपके लिए एट पी एम पे, और वो भी फ्री होगी, कंप्लीट फ्री मैराथन है तीन घंटे का। आपने अगर करंट अफेयर कवर करना है ना दोस्तों, यहाँ से कवर कर लेना आज रात को आठ बजे। इसका लिंक मैंने ऊपर पहले से ही पिन करके रखा है, आप देख रहे हो ऊपर top five hundred current affair pin link. जब ये क्लास एंड होगी ना उसके जस्ट बाद होगा, तो आप अगर लेट आ रहे हो, ठीक है, अगर आप इस लिंक इस क्लास को आठ बजे देख रहे हो उसके बाद देख रहे हो, तो सीधा उस लिंक पे जाके पूरा करंट अफेयर आप रिवाइज कर सकते हो, ठीक है। तो लिंक लगा रहेगा, आप सारे कोड यूज करना है, इसमें एंट्री का एक कोड होगा, ठीक है। चलिए, तो एंट्री का कोड होगा आपका LIVEAMAN, ठीक है। तो स्वागत है आप सभी का wifistudy पे। wifistudy is a part of Unacademy. नमस्कार, मैं बोलना भूल गया था <laughs> ठीक है, वैसे ये ज़रूरी है, ये ज़्यादा ज़रूरी था इसलिए मैंने जो है ना ये बोला नहीं, है ना। पहले ये पढ़ो यार, पहले एक घंटा इधर पढ़ो। देखो ये पढ़ोगे, अपना कवर करोगे जो हम प्रोसेस सात बजे की फॉलो करते हैं। कोई कहेगा सर मॉक टेस्ट नहीं होगा आज, भाई आज कर लो यार, तीन घंटे लगा रहा हूँ, इतनी मेहनत से कंटेंट बनाया है। जो करंट अफेयर मैंने पढ़ाना है तीन घंटे आज, वो पढ़ लो, सीधा लाइव अमन कोड से एक्सेस कर लेना। जो भी बच्चा अब आ रहा है, अब देख रहा है इस वीडियो को, सीधा लिंक को ओपन करके लाइव अमन कोड से एक्सेस करो, सारे के सारे जुड़ जाओ, फ्री क्लास है। ये करंट अफेयर पढ़ लो, सीजीएल की फिर करंट अफेयर की दिक्कत खत्म, कोई भी एग्जाम की करंट अफेयर की दिक्कत खत्म जो आपका आने वाला है, ठीक है। बाकी आपके लिए twenty percent discount offer available है। आप जब भी Subscription लो, कोड यूज करो लाइव अमन, और जब भी क्या अभी लो, क्योंकि इसमें ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट है, मतलब ये अपॉर्चुनिटी मिल रही है आपको, है ना। बाकी आपके लिए जो अपडेट्स होते हैं कंप्लीट करिए, one on one one on one Unacademy ask doubt के फीचर यूज करिए। मैं इस क्लास का लिंक टेलीग्राम पे भी डाल रहा हूँ, आप अमन सर wifistudy जो है सर्च कर लो, सर्च करके जुड़ जाओ, इस पर भी लिंक है। पीडीएफ भी इसी में आएगी, जो करंट अफेयर पढ़ाऊंगा ना उसका पीडीएफ भी आएगा इसमें, ठीक है। तो सारे के सारे टेलीग्राम पे जाके पीडीएफ ले लेना। बैचेस सारे ले, लेटेस्ट हैं, अभी जो ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट है वो लाइव अमन कोड से मिलना है आपको, ठीक है। अपॉर्चुनिटी मिस मत करना। चलो तो अब हम स्टार्ट करेंगे अपने सेशन को। आ, लाइव टेस्ट होगा कि नहीं मॉक टेस्ट? बेटा आज आपकी मैराथन होगी, ठीक है, है ना। अनअकैडमी पे आपकी आज मैराथन होगी, फ्री होगी, सभी बच्चे जुड़ सकते हैं, ठीक है, ध्यान रखिएगा। चलो अब क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। पहले यहाँ पे पढ़ते हैं जो पढ़ रहे हैं, है ना, उसके बाद कंटिन्यू करें। बेटा शेयर करो सारे के सारे। कैनरी आइलैंड जो है कौन से देश में है, कमेंट करिएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। कैनरी आइलैंड कौन से देश में है? ऐसे हैं ये टाइप के क्वेश्चन जो है ना थोड़ा डिफिकल्ट होते हैं। मैं आपको अभी ये जो क्वेश्चन करा रहा हूँ ना, ये सारे क्वेश्चन ना आपके पता है कब के हैं, सीपीओ के आज, सीजीएल का लेवल एक जैसा है, तो हमें ना इस लेवल को जो है अटेन करना है, कैसे हम जो है इस लेवल को अटेन कर सकें, ठीक है। तो इस तरीके के सवाल आपको मिलेंगे। चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? ये वैसे इतना भी मुश्किल नहीं है, सबने आइलैंड्स के क्वेश्चन बहुत सारे पढ़े होंगे, तो उसमें से एक क्वेश्चन है आपका कैनरी आइलैंड का, और ये कहाँ पे? स्पेन में है। कहाँ पे? स्पेन में। अच्छा, इस क्वेश्चन को अगर ऐसे कहता कि भाई कैनरी आइलैंड कौन से ओशियन में है, तो आप आंसर क्या लगाते? आपको अगर इस लेवल को हाई करके कह देता कि भाई ओशियन कौन सा है ये बताओ, तो फिर आप क्या करते? जल्दी से बताइए आंसर क्या। अगर ओशियन कह देता तो फिर क्या है? ये मास्टर क्लास सीरीज का फाइनल पार्ट है, ठीक है। फाइनल चीज नहीं करी तो पहला करा हुआ वेस्ट हो जाएगा, ठीक है। ये जो मैं अभी करा रहा हूँ ना, मैराथन करा रहा हूँ करंट अफेयर की, ये वाली क्लास करा रहा हूँ, रोज मॉक टेस्ट कराता हूँ, कल मॉक टेस्ट भी कराऊंगा आपका, कल एक बेहतरीन, एक नहीं लगातार पांच मॉक टेस्ट कराऊंगा, मॉक टेस्ट का मैराथन लेके आऊंगा कल, ठीक है। तो ऐसे मैं अब आपको रोज मैराथन कराने वाला हूँ, बहुत सारी मॉक टेस्ट, ठीक है। अभी आज करंट अफेयर करें। अगर आपसे ओशियन कहता है तो भैया ओशियन कौन सा है? अटलांटिक ओशियन है, ठीक है। ध्यान रखना, किसी को नहीं पता होता लेकिन आना चाहिए, ठीक है। स्पेन की बात हो रही है पहली बात तो, है ना, जब स्पेन की बात हो रही है तो अटलांटिक ओशन होगा। हेमंत दास का आंसर बिल्कुल सही, मुकेश धामी का आंसर सही, ठीक है। इंटेलिजेंट बच्चों का बहुत तरीके से आंसर सही, बहुत अच्छी बात। चलो एक और क्वेश्चन देखिएगा, पुर्तगालियों की जो पावर एस्टेब्लिश कर, देखो पुर्तगालियों में वास्को डी गामा आए घूमते फिरते, ठीक है, जहां तहां घूमते फिरते एंटर किए, पहुंच गए। उसके बाद उन्हें कुछ नहीं पता था। मुझे बताइए रियल फाउंडर जो है इनमें, अच्छा वैसे इसमें ये इसमें वास्को डी गामा लिखा हुआ है तो क्या है वास्को डी गामा आंसर हो सकता है? पुर्तगालियों की पावर के रियल फाउंडर क्या वास्को डी गामा है या फिर अल्फांजो है या फिर फ्रांसिस्को अल्माडिया है? बताइए कौन है इसमें से रियल पावर। खतरनाक क्वेश्चन है, लेवल हाई है। आप सीजीएल लेवल का करंट अफेयर पढ़ोगे ना तो किसी भी लेवल का करंट अफेयर हो जाएगा, जो मैं आज खत्म कराऊंगा। आज मैंने सोच के रखा है कि आज करंट अफेयर पढ़ाऊंगा और एक दिन और पढ़ाऊंगा, बस ये दो क्लासेस पढ़ा के आपका करंट अफेयर खत्म करूंगा, ठीक है। आज तीन घंटे पढ़ाएंगे और एक दिन और तीन घंटे पढ़ाएंगे। आंसर इस क्वेश्चन का अल्फांजो डी, ये गवर्नर थे, ठीक है, गवर्नर थे। अब कोई गया वास्को डी गामा, मैंने कहा तो ना भैया वास्को डी गामा तो घूमते फिरते आए थे। अच्छा वास्को डी गामा घूमते फिरते कौन से वर्ष में आए थे बताइए, कौन सा वर्ष था जिस वर्ष में वास्को डी गामा घूमते और फिरते आए थे? आंसर क्या इस क्वेश्चन का जल्दी से बताइए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कमेंट करिए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, जल्दी से बताइए क्या है इस क्वेश्चन का आंसर है ना। इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? Fourteen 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 ninety eight इस क्वेश्चन का आंसर है। क्वेश्चन आपको मिल सकता है, 1498 में आए थे। जोमेरियन जैसे जो एक शासक थे उन्होंने इन्हें जो है रिसीव किया था। पुर्तगाली पहली पावर थी। अच्छा सबसे आखिरी पावर जो कि ब्रिटेन से आई थी इंडिया में, सबसे आखिरी ब्रिटिशर्स ब्रिटेन से जो आने वाले थे, जो मतलब यूरोप से आए थे सबसे आखिरी, ठीक है, यूरोप से आने वाले सबसे आखिरी ब्रिटिशर्स कौन थे, जल्दी से बताइए। यूरोप से कौन आया था आखिर में, कमेंट करिए। फ्रांसीसी आए थे क्या? फ्रांसीसी है ना, सबसे पहले पुर्तगाली आए और सबसे आखिर में फ्रांसीसी आए थे। क्वेश्चन आपको मिल सकता है, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, लैंड ऑफ थाउजेंड लेक, सरल सवाल। अब जैसे पूरा पेपर मुश्किल हो, कुछ चीजें मुश्किल, मैंने अभी अब पेपर ही उठाया सीधा, तो मैं इसलिए पेपर वाला, क्योंकि आज मैं मॉक टेस्ट नहीं करा पाऊंगा, आज आज नहीं करा पाऊंगा भाई, मॉक टेस्ट रोज होगा, कल होगा, कल ज्यादा होगा, कल पांच मॉक टेस्ट होंगे यार, कल समझ लो मैराथन है मॉक टेस्ट की। आज करंट अफेयर ये कर लेते हैं, ठीक है। अब आपका मैराथन का टाइम स्टार्ट हो गया, बाईस तारीख है, छब्बीस तारीख तक मैराथन करेंगे, ठीक है, तीन तीन घंटे की। आज करंट अफेयर कर लेते हैं अनअकैडमी पे, कल मॉक टेस्ट कर लेंगे फिर बढ़िया से, ठीक है। चलो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? लैंड ऑफ थाउजेंड आइलैंड्स लिखा हुआ भाई, है ना, सुने पे विश्वास करते हो, मैंने बोला लैंड ऑफ थाउजेंड लेक तो आपने फिनलैंड लगा दिया, थोड़ा सा नजरों पे भी फरमाओ अपना, है ना। आंखें जो भगवान ने जो ये दिव्य ज्योति का दान दिया है उसका भी प्रयास करो अपने कानों के साथ साथ, ठीक है। आइलैंड लिखा है इसलिए इंडोनेशिया आंसर है। वैसे अगर लेक होता तो आपकी दिव्य ज्योति काम आती, ठीक है। आंसर इस क्वेश्चन का फिनलैंड होता, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा। इसलिए कहते हैं सुनी सुनाई बातों पे कभी विश्वास ना करें, ठीक है। ये सच्चाई आज आपको अत्यंत मतलब पता चल गया होगा, समझ आ गया, ये बात सत्य है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है कमेंट करिएगा। ये बहुत important question. United Nation Environment Programme की अगर मैं बात करूं तो यूएनईपी के हेडक्वार्टर है कहां पे, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। इसका एग्जैक्ट आपसे ना क्वेश्चन पूछा जाता है कि भाई कौन सा ऐसा समय था जिस समय इसको जो है स्थापित किया गया, कोई ऐसा वर्ष जिस समय इसे स्थापित किया गया। तो आंसर इस क्वेश्चन का क्या है, नैरोबी, नैरोबी, ठीक है। तो नैरोबी कहां पे है दोस्तों? नैरोबी केनिया में। अच्छा, कोई ऐसा कोई बड़ा प्रसिद्ध इवेंट हुआ था जिस समय यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम को स्थापित किया गया था? यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम को कौन से समय स्थापित किया गया? कोई वर्ष ऐसा जिस समय जो है यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम को स्थापित किया गया? बड़ा अच्छा क्वेश्चन है लेकिन फंसने वाला क्वेश्चन है। आंसर क्या है? देखो 1972 में ना एक बड़ा इवेंट हुआ था, सबसे पहला इवेंट था जो एनवायरनमेंट को लेके था, और उसी इवेंट के कंटिन्यूएशन में 1975 में, उसी इवेंट के कंटिन्यूएशन में 1975 में यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम को भी स्थापित किया गया था। तो हम ये कह सकते हैं 1972 का जो इवेंट था वो सबसे इंपॉर्टेंट इवेंट था जिसमें इस चीज को डिस्कस किया गया, ठीक है। इसको हम क्या कहते हैं, स्टॉकहोम, ठीक है, क्या कहते हैं, स्टॉकहोम इवेंट, ठीक है। स्टॉकहोम का इवेंट था, बहुत इंपॉर्टेंट था, 1972 में हुआ था, याद रखना, ठीक है। स्टॉकहोम का इवेंट आपको क्वेश्चन में मिल सकता है, ठीक है। दो ही तो इवेंट हुआ है, रियो डी जेनेरियो वाला 1992 का इंपॉर्टेंट है और ये 1972 का पहला स्टॉकहोम वाला इवेंट भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। दो इंपॉर्टेंट इवेंट।
चल एक और क्वेश्चन देखिए, येलो सी कौन से दो देशों के, अच्छे क्वेश्चन है भाई सारे, ये कल वाली ही पीडीएफ कंटिन्यू कर रहा हूं, कल बहुत बेहतरीन क्वेश्चन थे, उन्हीं क्वेश्चन को कंटिन्यू कर रहा हूं मैं अभी, बड़े प्यारे क्वेश्चन है, ठीक है बेटा। शेयर भी करो सारे के सारे, हर कोई करंट अफेयर में आ जाना। मैं इसके बाद करंट अफेयर में मेहनत नहीं करूंगा भाई आपके ऊपर, अगर आपने आज कर लिया कर लिया, आज जो मैं करंट अफेयर दिखाऊंगा और जो मैं बोलूंगा दोनों पढ़ लिए ना, आपका तीन घंटे में करंट अफेयर SSC CGL का खत्म है। एसएससी का पूरे सब्जेक्ट्स का जितने एग्जाम हो रहे हैं सबका खत्म है, कोई भी मिस मत करना, ऊपर लिंक दे रखा है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? चाइना और कोरिया, ठीक है। अब देखो ये दोनों ना आपस में इतने बड़े मित्र हैं नहीं है, येलो सी भी एक डिस्प्यूट है, ठीक है, साउथ चाइना सी भी एक डिस्प्यूट है, इन सब देशों के बीच में ये डिस्प्यूट ही है, ठीक है। चाइना हर एक जगह पे अपनी टांग अड़ाता है, ठीक है, और बाकी सारे जो हैं पूरा शरीर अड़ा के बैठे हैं, फिर भी नहीं कुछ हो पा रहा, ठीक है। चाइना ने भी टांग ही अड़ा रखी है, है ना। चाइना पावरफुल है भाई, इस चीजों में पावरफुल तो है, तब तो ध्यान रखना इस क्वेश्चन का आंसर ये है, क्वेश्चन आपको मिल सकता है। अच्छा मुझे बताइए अमेरिका और कनाडा के बीच में कोई लाइन है क्या? ठीक है बताइए, हाँ जी बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? अमेरिका और कनाडा के बीच में कोई प्रेम की लेख रेखा है क्या? मतलब लेखा, रेखा होगी ना, हाँ रेखा, ठीक है, हाँ रेखा है, कौन सी है बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? दुश्मनी की नहीं है वैसे, है प्रेम की रेखा है, क्योंकि लोग आगे पीछे जा पाते हैं आराम से, दुश्मनी की होती है तो तारे लगी होती है ना। तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? फोर्टी नाइन्थ पैरेलल, ठीक है, फोर्टी नाइन्थ पैरेलल, ठीक है, ध्यान रखना क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आपको मिलता है, ठीक है। ऐसे आपको साउथ वियतनाम नॉर्थ वियतनाम पे मिलता है, ठीक है, है ना। चलिए साउथ वियतनाम, चलो बता दो अब पकड़ेगी बात को, साउथ वियतनाम और नॉर्थ वियतनाम के बीच में कौन सी रेखा है? ये दुश्मनी की रेखा है, वैसे ये प्रेम की रेखा नहीं है, ये दुश्मनी की रेखा है, ये कौन सी रेखा बताइए? साउथ वियतनाम और नॉर्थ वियतनाम के बीच, जल्दी से बताइए, ठीक है, है ना। इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? सत्रह थर्टी एट, सत्रह थर्टी एट, सत्रह थर्टी एट, सत्रह थर्टी एट, सत्रह थर्टी एट। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा आप, अब खुद बताइएगा, बताइए फाइनेंस कमीशन जो है कितने वर्ष के लिए अपॉइंट किया जाता है? कमेंट करिएगा, फाइनेंस कमीशन कितने वर्ष के लिए अपॉइंट किया? अब जैसे ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है, अभी आप सभी जानते हैं कि फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन चल रहा है, एनके सिंह इसके हेड है, पांच साल के लिए फाइनेंस कमीशन बनता है। क्वेश्चन आपको मिल सकता है कि भैया पांच साल के लिए बनता है, ठीक है, कौन अपॉइंट करते हैं? प्रेसिडेंट, ठीक है, प्रेसिडेंट अपॉइंट करते हैं, ठीक है। अब मुझे ये बताइए कि जैसे same finance commission, state finance commission को कौन अपॉइंट करता है? बताइए स्टेट फाइनेंस कमीशन को कौन अपॉइंट करता है? बताइए स्टेट फाइनेंस कमीशन को कौन अपॉइंट करता है? आंसर क्या है जल्दी से बताइएगा, आंसर क्या है स्टेट फाइनेंस कमीशन को? ये अपॉइंटमेंट किसके द्वारा? ये फंसने वाला क्वेश्चन है भाई, ऑप्शन में मैं दो दे रहा हूं, प्रेसिडेंट, गवर्नर, चीफ मिनिस्टर, ठीक है, और खुद आप। अब बताओ आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, प्रेसिडेंट या गवर्नर, स्टेट फाइनेंस कमीशन, है ना। तो इस क्वेश्चन का आंसर ध्यान रखना, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और इस क्वेश्चन का आंसर गवर्नर है, ठीक है, क्योंकि इसका काम स्टेट फाइनेंस कमीशन का काम क्या होता है कि भाई ये चाहते हैं स्टेट जो है अपनी जो पंचायती राज है उनको थोड़ा धन दे, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, बताइए इसका सैंडलवुड ट्री जो है, बताइए चंदन की लकड़ी, पुष्पा राज, ठीक है, मैं झुकेगा नहीं वाला फंडा। अब ये चंदन की लकड़ी पुष्पा राज ने कहाँ छुपाई थी, बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या, कमेंट करिएगा, बताओ यार। पुष्पा राज हीरो हैं और हम विलन को भूल ही गए जिन्होंने चंदन की तस्करी में बहुत कुछ किया, है ना। क्या नाम था, वीरप्पन था, है ना। तो बताओ आंसर क्या इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, मतलब वीरप्पन का स्टारडम कम हो रहा है चंदन की लकड़ी को लेके जब से पुष्पा राज आई है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, ट्रॉपिकल थॉर्न फॉरेस्ट है। अब क्या होता है कि जैसे इसमें ना, अब इस चीज को समझो, इधर एक ट्रॉपिकल मोस्ट मॉइस्ट, मॉइस्ट होगा ये वैसे पहली बात तो, ट्रॉपिकल मॉइस्ट डिसीडियस फॉरेस्ट, ठीक है, और दूसरा ट्रॉपिकल थॉर्न फॉरेस्ट। अब मोस्टली लिखा है बेटा, ध्यान रखना, इधर मॉइस्ट लिखा हुआ है ना, इस वजह से इसको मैं आंसर में लगा रहा। डिसीडियस फॉरेस्ट में चंदन की लकड़ी होती है, लेकिन मॉइस्ट डिसीडियस में नहीं होती। तो बाकी बचता है ट्रॉपिकल थॉर्न फॉरेस्ट, जो कि जो है आपको मिल जाते हैं साउथ की तरफ, ठीक है। तो ये क्वेश्चन का आंसर डी लगाना, मॉइस्ट की वजह से मैं इस क्वेश्चन का आंसर बी बिल्कुल नहीं लगाऊंगा, ठीक है, मैं बी बिल्कुल नहीं लगाऊंगा। और जो एवरग्रीन लगा रहा है बेटा, ठीक है, इधर हार्डवुड मिलती है, चंदन की लकड़ियां नहीं मिलती ज्यादा, ठीक है। आ, दूसरे जो होते हैं ना, और क्या नाम है, आई फॉरगेट द नेम, छोड़ो, टिम्बर, टिम्बर। बताइए, Titan is the largest natural satellite of which plant, कौन सा प्लानट है जिसका ये, सर करंट अफेयर की क्लास कितने बजे होगी आज? होती नहीं है, आज होगी, सिर्फ आज होगी आठ बजे, रात के ग्यारह बजे तक चलेगी, तीन घंटे का सेशन है, सारा करंट अफेयर कंप्लीट है, जो जो पढ़ाया जाएगा वो याद करके चले जाना, करंट अफेयर हो जाएगा। ऊपर लिंक दे रखा है, आप देख रहे हैं ना ऊपर वाईफाई से top 500 current affair link, LIVEAMAN code use करना, लिंक को ऊपर करना, आठ बजे डायरेक्टली सारे जुड़ जाना, ठीक है, शेयर कर देना मैक्सिमम, ठीक है। चलो आंसर क्या इस क्वेश्चन का, इस क्वेश्चन का सैटर्न, सैटर्न इस क्वेश्चन का आंसर है, क्वेश्चन आपको मिल सकता है। अच्छा मुझे बताइए सबसे ज्यादा सैटेलाइट किसकी है, कमेंट करिएगा सबसे ज्यादा सैटेलाइट किसकी है। ये क्वेश्चन भी आपको मिल सकता है भाई, सैटेलाइट तो सबसे ज्यादा पूछा ही जा सकता है ना। आंसर क्या होना चाहिए, सबसे ज्यादा सैटेलाइट किसकी है, है ना, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है जल्दी से बताएंगे। चलिए बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मरकरी की सैटेलाइट सबसे ज्यादा है। अच्छा समझ रहा हूं मैं आपका जो बोलने का तरीका है। जुपिटर बिल्कुल नहीं है भाई, जुपिटर की पहले थी अब नहीं है, ठीक है, जुपिटर की पहले थी अब नहीं है, ठीक है, इसलिए मैं इसका पूछ रहा हूं। जीरो सैटेलाइट है मरकरी की। अगर आपसे पूछता है कि भाई सबसे कम यानी कि है ही नहीं सैटेलाइट किसकी, तो वो मरकरी है, ठीक है, ध्यान रखना मरकरी है। किसकी सैटेलाइट को गलीलियो सैटेलाइट भी कहा जाता है? कौन से प्लेनेट की सैटेलाइट को गलीलियो, ठीक है, गलीलियो सैटेलाइट भी कहा जाता है? कमेंट करिएगा। इस क्लास में बातें बहुत होती हैं, बताओ बेटा कौन सी ऐसी क्लास है जिसमें बिना शब्दों का प्रयोग करे जो है क्लास संपन्न हुई हो, है ना? फिर तो वो आलम आरा वाली क्लास हो जाएगी, है ना, मज़ा नहीं आएगा। ऊपर से ब्लैक और वाइट ही रहता है, ब्लैक हम रहते हैं, वाइट स्क्रीन रहती है, ऊपर से हम बोले भी ना, ठीक है, बढ़िया गजब। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? गलीलियो सैटेलाइट कौन सी है? जुपिटर है, ध्यान रखना जुपिटर है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? जुपिटर है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए बेटा, जब हम पढ़ाएंगे ना चार घंटे तो हम तसल्ली से पढ़ाएंगे, ठीक है, आपको, ठीक है, तसल्ली होनी चाहिए दिमाग में, ऐसा प्रेशर नहीं रहना चाहिए। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? आज वैसे भी चार घंटे पढ़ाना भाई, आज तो मूड वैसे भी सही होना चाहिए। Under which five year plan did agriculture go negative? देखो हमारे भारत में क्या हुआ, अमेरिका से हमने मदद मांग रही कि कनक दे दो हमें, क्योंकि कनक अनाज था नहीं अपने पास। नेगेटिव ग्रोथ रेट हुई थी इस वाले फाइव ईयर प्लान। बताइए कौन सा फाइव ईयर प्लान? ठीक है, अपने को अमेरिका ने मना कर दिया। थर्ड प्लान था, अपने को अमेरिका ने मना कर दिया। इस समय इंडिया की चाइना के साथ वॉर छिड़ी हुई थी, ठीक है, अपने पास अनाज था नहीं, चाइना ने हमें मना कर दिया। फिर वही वाली एक पिक्चर है, ठुकरा के मेरा प्यार मेरा इंतकाम देखोगे। इंडिया ने इतनी ग्रोथ करी कि आज अमेरिका हमें रिक्वेस्ट करता है, सर अनाज उगा लो, आपसे खरीदना है, क्योंकि यूक्रेन ने अनाज बंद कर दिया, यूक्रेन ने अनाज बंद कर दिया, रशिया का भी नहीं आता, तो बचता क्या है, इंडिया बचता है पूरी दुनिया के लिए अनाज देने के लिए, ठीक है। तो ये इंडिया का स्वैग है, ठीक है, वी आर इंडियंस। चलिए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताइएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। इसरो की अगर मैं बात करूं, इसरो की स्थापना कौन से वर्ष में हुई, जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का आंसर है। इसरो की स्थापना कौन से वर्ष में हुई, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। चलिए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, है ना, आंसर क्या है। देखो जैसे इसरो है, अब पहली बात तो ना ये ध्यान रखो यार, इसरो के जो नए चेयरमैन है वो कौन है, ये सब करंट अफेयर होने हैं आज। बहुत जो अपडेटेड चीजें होंगी ना वो सारी कवर होंगी। अभी मैं डिस्कस नहीं करूंगा क्योंकि अभी हमें तीन घंटे लगाने हैं वह करंट अफेयर में, लेकिन मैं आपको बता रहा हूं बहुत कुछ कवर होगा आज, बहुत कुछ क्या सब कवर होगा आज। 1969 में इसरो की स्थापना हुई थी। अच्छा मुझे बताइए डीआरडीओ की स्थापना कब हुई थी? डीआरडीओ की स्थापना कब हुई थी बताइए, डीआरडीओ की स्थापना कब हुई थी, कमेंट करिएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, है ना, आंसर क्या है जल्दी से बताइए।
चलो शेयर करो यार इस सेशन को, तो शेयर करो बढ़िया से। जैसे डीआरडीओ की स्थापना पूछता है 1958, ऐसे पूछने को ना हर एक का ईयर याद होना चाहिए, लेकिन ना बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशन का ईयर नहीं याद करना। बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशन का ईयर याद करने बैठोगे बहुत कंफ्यूज हो जाओगे। दो तीन का इनका इसका याद रखो इंपॉर्टेंट है, इसका याद रखो इंपॉर्टेंट है, ठीक है, है ना। नीति आयोग याद रखो इंपॉर्टेंट है, नीति आयोग कौन से वर्ष में स्थापित किया गया था, ये सब सवाल आते हैं ज्यादा, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, बताइएगा। पचपन one ten hundred thousand ten thousand, पचपन हजार लेक कहाँ पे है? City of lakes, land of lakes क्या है अब इसको कि भैया पचपन हजार लेक हैं, अब क्या लैंड ऑफ लेक्स का है? पचपन हजार लेक बहुत होती है वैसे। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का जल्दी से बताइए। पचपन हजार लेक, अच्छा वैसे इतनी ज्यादा नहीं है, पता है आपको। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक नया टारगेट बनाया जिसको मैंने वर्ल्ड अफेयर में भी कवर किया था कि इंडिया जो है बीस तेईस तक, बीस तेईस तक एक लाख जो है लेक्स बनाना चाहता है, एक लाख, एक लाख, समझ रहे हो। आंसर इस क्वेश्चन का फिनलैंड है, ठीक है, इससे तो ज्यादा ही हो जाएगा फिर। और अभी चल रहा है बढ़िया से, अभी बहुत सारी लेक्स बनाई गई है इंडिया में, ठीक है। आंसर क्या इस क्वेश्चन का? फिनलैंड इस क्वेश्चन का आंसर है। क्वेश्चन आपको मिल सकता है। कोई ऐसा देश जिसकी कैपिटल का नाम वॉर्सो हो, ठीक है, कोई ऐसा देश जिसकी कैपिटल का नाम वॉर्सो हो, जल्दी से बताइए। इसमें से कोई ऐसा देश जिसकी कैपिटल का नाम वॉर्सो हो, जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का। बड़े अच्छे अच्छे क्वेश्चन है, दिल में लगने वाले क्वेश्चन। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, है ना, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? भाई क्लास में, अनअकैडमी क्लास में पानी वानी लेके बैठिएगा, ठीक है। लिंक पहले ओपन करके रख लेना, क्लास स्टार्ट करके चले जाना, कोड लगा लेना LIVEAMAN, ठीक है, ये वाला कोड लगा लेना, उसके बाद तसल्ली से पढ़ना यार, ठीक है। कभी कभी मेहनत करनी होती है, लेकिन मेरी मेहनत अभी आपके साथ जो है आठ दिन छः दिन तक चलेगी, बढ़िया ना, क्योंकि छः दिन में हम अभी आज हम ये कर रहे हैं, कल हम मैराथन करेंगे किसकी, मॉक टेस्ट की। जो हमारी मॉक टेस्ट चलता है ना, वही मॉक टेस्ट करेंगे बढ़िया से। आज नहीं करा रहा मॉक टेस्ट, कल कराऊंगा जरूर, ठीक है, ध्यान रखना। चलिए, जैसे वॉर्सो किसका है, पोलैंड का है। अच्छा वैसे ये वॉर्सो कौन सी नदी के किनारे, बताइए कौन सी नदी के किनारे, कमेंट करिएगा, कौन सी नदी के किनारे, कौन सी नदी के किनारे। होता क्या है, जैसे मान लो मैं एज ए स्टूडेंट पढ़ने गया, मैंने ये सोच ठाना कि मैं बारह घंटे पढ़ूंगा। अब मैं पागल ही हूंगा अगर मैं बारह घंटे लगातार पढ़ जाऊं, ठीक है, या तो मेरे अंदर दिव्य शक्तियां हैं, ठीक है, है ना, कोई मैं फिर एवेंजर्स में आने वाला हूँ, या तो मैं थोड़ा सा समझदार हो जाऊं कि मैं बारह घंटे में एक एक घंटे में कुछ ना कुछ जो है ना थोड़ा इंटरेस्टिंग करूं। ऐसे पढ़े अगर थोड़ा सा ना पढ़ना पूरा है, लेकिन थोड़ा सा ना इंटरेस्ट के साथ पढ़ना उसके लिए जरूरी है बहुत सारी चीजें। वॉर्सो जो है विस्तुला, ठीक है, विस्तुला, आपको तीन घंटे पता भी नहीं चलेंगे कहाँ गए, हम ऐसे पढ़ाएंगे, ठीक है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? विस्तुला इस क्वेश्चन का आंसर है। कौन सा आपका है आंसर? विस्तुला, नदी का नाम विस्तुला पूछा जा सकता है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, हमारे भारत के प्रस्तावन को कितनी बार संशोधित किया गया है?
संशोधित नहीं संशोधन किया गया। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताइएगा। चलो तो जो इस क्वेश्चन का आंसर बताएगा वो होशियार। चार बार अमेंडमेंट, तीन बार अमेंडमेंट, दो बार अमेंडमेंट, अनगिनत बार अमेंडमेंट। चलो तो एक बार अमेंडमेंट हुआ है। अमेंडमेंट कौन से अमेंडमेंट से हुआ है, मतलब अमेंडमेंट का कौन सा था? फोर्टी सिक्स्थ अमेंडमेंट है या फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट है, ये बताइए। फोर्टी सिक्स्थ अमेंडमेंट या फोर्टी फोर्थ, थोड़ा सा कंफ्यूजन ऐसे रहता फिर। फोर्टी फोर्थ लगाइए या फोर्टी सिक्स लगाइए, क्या आंसर है? सोशलिस्ट, सेकुलर, ठीक है, फ्रेटर्निटी, ये तीन वर्ड्स को ऐड किया गया था। अमेंडमेंट कौन सा था? फोर्टी फोर्थ था या फोर्टी सिक्स था या फोर्टी सेकेंड था? बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताइएगा। फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट, <laughs> मैंने फोर्टी फोर बोला, सब फोर्टी फोर पे लगा के। सही आंसर कमेंट बॉक्स पे बताना अपना, ठीक है, सही आंसर कमेंट बॉक्स पे बताना वंस। अच्छा अच्छा, आपसे ये भी पूछा जाता है, ठीक है, देखो मैं आपको ना इस समय जो सवाल पूछ रहा हूं मैं ये इसलिए पूछ रहा हूं कि इसको सवालों को आप जानो कि आपने करे हैं कि नहीं। फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट है। अब ये मुझे बताइए कि कौन सा ऐसा रेजोल्यूशन था जिसकी वजह से प्रियम्बल्स को लाया गया, बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताएंगे। कौन सा ऐसा रेजोल्यूशन था जिसकी वजह से प्रियम्बल को लाया गया था? जवाहरलाल नेहरू जी का ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन, ठीक है, जवाहरलाल नेहरू जी का ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, इंडिया की न्यूज़ प्रिंट इंडस्ट्री कहाँ पे है? न्यूज़ प्रिंट वहां पे जहाँ पे पेपर प्रिंट होता है, पेपर जहाँ पे बनेगा। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, है ना? सर आंसर बताओ, सस्पेंस मत रखो आप, आंसर मत, आंसर आप बताओ ना, कितनी बारी आपको बताएं अमेंडमेंट सारे, सस्पेंस तो सारे करंट अफेयर में कवर करेंगे आज। अच्छा पहले एक बारी कमेंट बॉक्स पे लिखो कौन कौन जो है अपना SSC CGL का एग्जाम देने वाला है, जो जो अपना SSC CGL का एग्जाम देने वाला है या एसएससी जीडी का या कोई स्टेट एग्जाम, अपने एग्जाम का नाम लिख दो छोटा सा, छोटा सा, मैं समझ जाऊंगा। पूरा अपना नोटिफिकेशन मत डाल देना इस पे, कमेंट बॉक्स पे, चैट बॉक्स पे, सीधा छोटा सा नाम लिखना, ठीक है, जल्दी जल्दी लिखना सारे। नेपा नगर है, न्यूज़ प्रिंट के लिए फेमस है नेपा नगर, ये आसान क्वेश्चन है, ये कोई ज्यादा मुश्किल क्वेश्चन है नहीं। सभी अपना अपना एग्जाम लिखो, ठीक है। आ, राजेंद्र प्रसाद जी को इंटरिम गवर्नमेंट में कौन सा पोर्टफोलियो मिला था? मुश्किल क्वेश्चन, बहुत सारे हैं ना, SSC CGL, SSC GD, UP, JKBSI, FCI, Indian metallurgical, UPSC, SSC JE, ठीक है, बढ़िया पढ़ना, ठीक है, बढ़िया से पढ़ना आज।
आज भी कल भी परसों भी तीन चार दिन लगातार पढ़ लो, मैं आपको बीच में फिर आराम से रेस्ट दूंगा। पहले आप छः चार दिन अभी मस्त पढ़ो, मस्त गया अभी बाईस तेईस चौबीस पच्चीस छब्बीस, ठीक है, छब्बीस तारीख तक मस्त पढ़ो एकदम बढ़िया। जो मैराथन लेके आ रहा हूँ आपके लिए, अनाउंसमेंट कर रहा हूँ, जो आपको पढ़ाऊंगा सात से लेके ग्यारह बजे तक बढ़िया से पढ़ लो। उसके बाद आपको ना जीएस की दिक्कत खत्म हो जाएगी। आंसर क्या है? राजेंद्र प्रसाद जी फूड और एग्रीकल्चर पे थे, ठीक है। अच्छा जी, एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर थे राजेंद्र प्रसाद जी, ओके। मुझे बताओ डिफेंस मिनिस्टर कौन थे, कमेंट करिएगा। Who was the defence minister at that time, interim government बनी थी, कौन थे डिफेंस मिनिस्टर? कमेंट बॉक्स पे आंसर दीजिएगा। Melukote, Melukote temple wild life sanctuary कहाँ पे, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर। मुश्किल क्वेश्चन है ये भी, है ना। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? Melukote wild life sanctuary, temple wild life sanctuary कहाँ पे, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? बलवंत सिंह, सरदार बलवंत सिंह, बलदेव सिंह। चलिए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताइएगा ये कहाँ पे है। इस क्वेश्चन का answer Karnataka. Melukote temple wild life sanctuary कहाँ पे है? कर्नाटका में है दोस्तों, ठीक है। कहाँ पे? कर्नाटका में। क्वेश्चन आ सकता है largest number of cotton textile mill, ठीक है। और जैसे ये क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? सबसे ज्यादा कॉटन टेक्सटाइल मिल्स कहाँ पे है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, है ना। इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? चलो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है दोस्तों, ध्यान रखना। इस क्वेश्चन का आंसर है कि भाई ये सबसे ज्यादा कॉटन कहाँ पे, गुजरात बता रहे हैं सारे। अच्छा जी, तो आंसर इस क्वेश्चन का महाराष्ट्र है भाई। देखो यहाँ पे कॉटन कहाँ पे सबसे ज्यादा है ये सवाल नहीं है, ठीक है। अब मुझे बताओ केसर सबसे ज्यादा कश्मीर में उगता है, तो केसर बिकता भी कश्मीर में ही है सारा, है ना। सेम वैसा ही पैटर्न है इसका। महाराष्ट्र गुजरात में उगता है, लेकिन जो टेक्सटाइल है बनाने का जो है टेक्सटाइल, टेक्सटाइल जो है वो कहाँ पे, महाराष्ट्र में होता है सबसे ज्यादा। ध्यान रखना, क्वेश्चन आपको मिलता है ये टाइप का। और ये गुजरात लगा के आते हैं बच्चे। आंसर क्या है? कंचनजंगा माउंटेन पीक कहाँ पे लोकेटेड है? बहुत इजी। अरे ये कैसे ऑप्शन दे दिए <laughs> ये तो खेल खेल लिया, मतलब ये नोट आउट वाला गेम हो गया पूरा, है ना, free hit. <laughs> Kanchenjunga mountain peak, ऐसे अगर आपको ऑप्शन में देता ना कंचनजंगा सिक्किम लिख के देता, हम खुश होके लगा देते हैं। इन्होंने फ्री हिट दिया है। नेपाल इंडिया, नेपाल तिब्बत, नेपाल ही अलग से, इंडिया अलग से, आंसर क्या लगाओगे? अरे यार इतने ज्यादा नालायक बच्चे, क्यों नालायक हो बताओ, मैं क्यों कह रहा हूँ, मतलब क्यों नालायक हो, क्यों कॉमन सेंस नहीं यूज कर रहे, पूरा पूरा ज्ञान यूज कर रहे हो, कॉमन सेंस नहीं यूज कर रहे, ठीक है। शुभम चौधरी ने यूज कर लिया। चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? इस क्वेश्चन का आंसर है इंडिया। अरे जब सिक्किम में है भाई तो आपका सिक्किम के नेपाल में भी है, नेपाल में भी आपका सिक्किम, बताओ कि सिक्किम का आधा हिस्सा आपने कह दिया अब नेपाल को दे दिया जाए क्योंकि हमें क्वेश्चन नहीं आता। सिक्किम में है तो यार इंडिया में है ना, आपको कहेगा कोई चीज पंजाब में है तो यार ऑब्वियसली वो इंडिया में तो होगी ना, कि पंजाब का आधा पाकिस्तान दे दोगे, नहीं हो सकता ना ऐसा, इंडिया का ही भाग होगा ना। तो यार थोड़ी कॉमन सेंस लगानी है, क्वेश्चन घुमाए हुए हैं, मैं कह रहा हूँ ये पेपर के क्वेश्चन है, ठीक है। आंसर लोनार लेक कौन सी स्टेट में, कमेंट करिए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? लोनार लेक। आंसर क्या है इसका? बड़ा आसान है वैसे, लोनार लेक कहाँ पे है बेटा, शेयर भी करना बढ़िया से, मजेदार तरीके से पढ़ेंगे पूरा आप भी ग्यारह बजे तक करंट अफेयर के साथ। ये तो पढ़ लेंगे, ये तो कवर होना ही है। मॉक टेस्ट मैं दोबारा बता रहा हूँ, मॉक टेस्ट कल होगा, आज नहीं हो रहा क्योंकि आज कुछ और हो रहा है, ठीक है। होगा जरूर, कुछ ना कुछ रोज होना है काम काम के। लोनार लेक एक क्रेटर लेक है जो कि कहाँ पे है? महाराष्ट्र में, ठीक है, है ना। तो अपनी भारत की सबसे बड़ी लेक कौन सी है? लेक का नाम बताइए जो सबसे बड़ी लेक है, कमेंट करिएगा। भारत की सबसे बड़ी लेक कौन सी है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बताइए, भारत की सबसे बड़ी लेक कौन सी है? चलो तो जी इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, भारत की सबसे बड़ी लेक। अच्छा इधर पहले आंसर तो बताओ, वुलर लेक बता रहे हो, स्वीट वाला थोड़ा बोला है, ठीक है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? चिलिका लेक, ठीक है, स्वीट वाटर लेक नहीं पूछा इधर। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, वर्ल्ड प्रोडक्शन मतलब मिल्क का प्रोडक्शन जो है उसमें इंडिया किन कौन से रैंक पे आता है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बताइए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? इस केस में इंडिया कौन से रैंक पे आता है, जल्दी से बताइएगा आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से कमेंट करिएगा सारे के सारे। ये 2000 क्वेश्चन वाली सीरीज का आज पांचवा दिन है, हम बैक टू बैक क्वेश्चन कर रहे हैं, तो अपना जो उनतीस तारीख तक हम इसको कवर करके चलेंगे कि उनतीस तारीख तक ये कवर हो जाए, ठीक है, है ना। वैसे मैंने पहले बहुत कराया मास्टर क्लास सीरीज में, लेकिन अब ये बहुत सारे प्रीवियस ईयर, ये सीधा सीधा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, ठीक है। पहले प्रीवियस ईयर क्वेश्चन इतने नहीं हुए थे, पूरा पूरा चैप्टर कराया था। पहले नंबर पे भारत का पहला स्थान है, ठीक है, है ना। अरे जो दूसरे नंबर पे लगा रहे, पहले मुझे बताओ दूसरे नंबर पे कौन है, मतलब अगर आप भारत को दूसरे नंबर पे लगा रहे हो तो पहले नंबर पे आप बता दो कौन है, और जो तीसरे नंबर पे लगा रहे हैं ये तो बिल्कुल ही बता दो, आप ब्रोंज मेडल देके राजी हो रहे हो। आंसर इस क्वेश्चन का गोल्ड है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। तो 500 अनअकैडमी पे रात को 8 बजे LIVEAMAN कोड, इसको यूज करना, ऊपर लिंक दे रखा है, ठीक है, आज ही होगा रात को 8 बजे, भूलना मत, ठीक है। नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ ओशियनोग्राफी कहाँ पे, अच्छा क्वेश्चन है, आंसर क्या है? फ्री होगा, पूरा फ्री रहेगा सभी के लिए यार, ठीक है, एक के लिए नहीं सभी के लिए, ठीक है। चलो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? यह है ज्ञान जनहित में जारी होगा। चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ ओशियनोग्राफी। चलो तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? पानाजी। देखो पानाजी कहाँ पे है, जहां पे क्या बोलते हैं, क्या नाम है वो, विजय सावलकर जी है ना, जिनका पता ही नहीं चल रहा कुछ। आंसर क्या है इस question? Goa National Institute of Oceanography इस क्वेश्चन का answer, very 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 important question, ठीक है। National Institute of Oceanography Panaji, question important है, आपको क्वेश्चन ये मिल सकता है, ठीक है, ध्यान रखना है। ऐसा ही ऐसे ही आपका ओशियनोग्राफी है। अगर कहूँ कि भाई जो नेवल म्यूजियम है वो कहाँ पे है, नेवल म्यूजियम भी अगर कहता है वो कहाँ पे, बताइए क्या लगाएंगे आंसर, सेम है ना। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, है ना, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, नेवल म्यूजियम कहाँ पे। एक बच्चा कह रहा है सर रिपीट कैसे हो रहे हैं क्वेश्चन। बेटा मैं सत्य बताऊं, जीवन में मैं भी ये पहली बार पढ़ा रहा हूं आपको क्वेश्चन, मुझे खुद नहीं समझ आ रहा कि आप ये कमेंट कैसे कर सकते हो। सही है यार, स्पेशली क्वेश्चन बनवाया आपके लिए। मैंने एक क्वेश्चन आज तक नहीं कराया, ना ही मैंने इससे पीछे वाले क्वेश्चन कराया आज तक, ठीक है जी। आज क्योंकि पेपर का क्वेश्चन है, पेपर का मैंने क्वेश्चन अभी उठाया है, ठीक है, तो मैं अब इसी समय उठाना भी था। आंसर इस क्वेश्चन का भी जो है गोवा होगा, ठीक है, गोवा होगा। इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, गोवा, है ना। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, इस क्वेश्चन का आंसर बताइए। गांधार स्कूल ऑफ आर्ट जो है किससे इन्फ्लुएंस्ड है? बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन? सर पीडीएफ में है, पीडीएफ तो मैं हर चीज पीडीएफ में आपको ना हजार हजार क्वेश्चन की दे दूंगा। पीडीएफ की तो पीडीएफ आप समझ लो, आप मेरे टेलीग्राम पे चले जाओ, फाइल सेक्शन में चले जाओ, आपको एक से बढ़कर एक क्वेश्चन की पीडीएफ मिल जाएगी, 500-500 पेज की, ठीक है, नाम के साथ। पीडीएफ मैटर नहीं करती, कंटेंट मैटर करता है पहले, ठीक है। पहले एक बार सुनो फिर पीडीएफ देखो। आज भी आप करंट अफेयर पहले 3 घंटे पढ़ोगे ना, और जो पीडीएफ में देखोगे उसमें जमीन आसमान का फर्क होगा भाई। एक क्वेश्चन पे 3 करंट अफेयर 4 करंट अफेयर चलेंगे अपने आज, ऐसे होके 500 क्वेश्चन होंगे 3 घंटे में, और बहुत ज्यादा 500 से बहुत ज्यादा हो जाएंगे, ध्यान रखना है इस चीज को, ठीक है। पीडीएफ के भरोसे मत रहना मेरी आज की क्लास मैराथन के लिए, क्योंकि मैं बोलूंगा ज्यादा लिखवाऊंगा कम, सीधी बात, ठीक है। गांधार आर्ट जो है ग्रीक से संबंधित है। एक और क्वेश्चन है, कुषाण के समय में मथुरा, ठीक है, आर्ट आई थी, और ऐसे ही ग्रीक के गांधार आर्ट, ठीक है। ब्रतिस्लावा कैपिटल है कौन से कंट्री की, जल्दी से बताइए। अच्छा क्वेश्चन, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है ना, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? साहिल आज है 8 बजे, चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है। ब्रतिस्लावा कैपिटल है कौन से कंट्री की, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? मार के छुट्टे बहुत सारे जितने बच्चे हैं ना जो छुट्टी मार के गए हैं आज, तो उनका क्या ही होगा आंसर। स्लोवाकिया, स्लोवाकिया इस क्वेश्चन का आंसर है, क्वेश्चन आपको मिल सकता है, ठीक है। ऐसे मतलब कंट्री वाले जो क्वेश्चन है, जैसे मैं सुबह भी आपको कुछ स्टैटिक क्वेश्चन करा रहा था इस तरीके के, है ना, पेपर में आते हैं ये क्वेश्चन, मिलते हैं आपको। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कौन सी माइनॉरिटी कम्युनिटी है, फंसेगा क्वेश्चन, फंसेगा क्वेश्चन, आंसर क्या है, सोच समझ के लगाना आंसर, आंसर क्या है, चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है दोस्तों? सभी हैं, सिख, पारसी और मुस्लिम, ठीक है। होता क्या है, जब मैंने ऐसा बोला फंसेगा तो आधे से ज्यादा बच्चे तो कंफ्यूज हो रहे हैं कि अब क्या क्या लगाएं। अच्छा, इसमें से सबसे जो समृद्ध कम्युनिटी है वो कौन सी है? हालांकि ये माइनॉरिटी है लेकिन सबसे ज्यादा अमीर हैं, सबसे ज्यादा समृद्ध हैं, डेवलप्ड है, बहुत ज्यादा मतलब अपार धन भी है इनके पास, सीधी बात, ठीक है, क्योंकि अर्बनाइज्ड हैं। पता है कौन सा इसमें से कम्युनिटी है? कमेंट करिएगा कौन सा इसमें कम्युनिटी। मुंबई में रहते हैं ज़्यादातर, ठीक है, ध्यान रखना। पारसी जोरोस्ट्रियन जो होते हैं, ठीक है, वो urbanised, most urbanised community India की कौन सी है? पारसी है, ठीक है, मुंबई में, महाराष्ट्र में रहते हैं। चलिए, which of the following planet rotate clockwise. अब ये चीज सही होनी चाहिए, ये चीज कैसे सही होनी चाहिए? कल इस चीज पे पूरा डिटेल डिस्कशन हुआ है, यूरेनस का, वीनस का, ठीक है, इवन प्लूटो का डिस्कशन हुआ है। तो बताइए कौन सा इसमें से क्लॉकवाइज रोटेट करता है, बताइए आंसर क्या है। क्लॉकवाइज रोटेट करने का मतलब ये ऐसे, ठीक है, और एंटी क्लॉकवाइज का ऐसे, वेस्ट से ईस्ट, एंटी क्लॉकवाइज, ईस्ट से वेस्ट क्लॉकवाइज, है ना। अब यहां पे क्या है कि आंसर है वीनस। वीनस इकलौता है, वीनस इकलौता है जो क्लॉकवाइज रोटेट करता है। सीधा सीधा सवाल है, वीनस इकलौता है जो क्लॉकवाइज रोटेट करता है, ठीक है। कुछ बच्चे कहते हैं यूरेन सर आपका जो यूरेनस है वो भी क्लॉकवाइज नहीं, क्लॉकवाइज नहीं रोटेट करता है, वो नॉर्थ से साउथ रोटेट करता है, ठीक है, ध्यान रखना, नॉर्थ साउथ रोटेशन है उसकी, ठीक है, यूरेनस की। बाकी सारे जितने हैं एंटी क्लॉकवाइज, बाकी जितने भी हैं वो सारे एंटी क्लॉकवाइज है, ये भी ध्यान रखना, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, ये बाबरनामा किस भाषा में, आप ये चीज कितनी आसान है कि बाबरनामा किसने लिखी, ठीक है, लेकिन सवाल ये कह दे भैया बाबरनामा किस भाषा में लिखी गई तो फंसने वाली बात होगी, है ना। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का बताइए, बाबरनामा किस भाषा में लिखी गई, तो ये फंसने वाला गेम हो गया ना क्वेश्चन। चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, बाबरनामा किस भाषा में लिखी गई, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। चलो तो जी इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है, इस क्वेश्चन देखो मैं दोबारा बता रहा हूं, आपके गेम चेंजिंग सब्जेक्ट जीके होगा SSC CGL. बहुत ज्यादा पढ़ने वाले बच्चे, मैं कभी-कभी खुद अपने नियर बाय जो लाइब्रेरी है वहां विजिट करता हूं, ठीक है, मैं वहां पे एक ही चीज देख रहा हूं, इस समय बच्चा ना दबा के जीके पढ़ रहा है, दबा के करंट अफेयर, सबसे ज्यादा सब्जेक्ट यही फोकस किया जा रहा है। कारण क्या, पहले नहीं, पहले नहीं था, पहले मैथ रीजनिंग चलता था, बढ़िया अच्छी बात है, होना भी चाहिए, लेकिन जब ये पेपर नजदीक आ जाता है ना, सबसे ज्यादा चीज जो हम भूलते हैं वो है अपना जीके, वो है अपना करंट अफेयर, वो है अपना साइंस। भाई ये सब्जेक्ट आपको हिला के रखता है पेपर में, अगर अच्छे से नहीं पढ़ के जाओ। मैं सीधी बात बता रहा हूँ, पूरी मेहनत बेकार होगी। जगाती तुर्की से बेसिकली इसका कोई दिक्कत नहीं है इसमें, ठीक है। जो बाबर है, जो मुगल्स थे, उनका ओरिजिन क्या था, टर्किश ओरिजिन था।
है ना। सीधा सीधा आपसे ये भी कहते हैं ना कि आपसे सवाल आता है बहुत बारी, कहता है कि भाई मुगल्स का ओरिजिन क्या है, मुगल्स का ओरिजिन क्या है, और आपको अलग अलग दे देगा, मंगोलियन है, मंगोल है, टर्किश है, ऐसे ऑप्शन देगा। तो ध्यान रखना मुगल्स का ओरिजिन क्या है, टर्किश ओरिजिन है मुगल्स का, ठीक है। तो भाई टर्किश होने की वजह से इस क्वेश्चन का आंसर भी जो है ये है, इसमें कोई रट्टे वाली बात नहीं है, ठीक है, आसानी से लगता है क्वेश्चन। चलिए एक और क्वेश्चन देखें, सोशलिस्ट जो है, अब ये वही क्वेश्चन आ गया, ठीक है। जब मैं आपसे कह रहा था भाई 44, 46, सारे 44 लगा के आ गए, मैंने बोला 42 लगाओ भैया, ठीक है, ध्यान रखना इस चीज का। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा। इस क्वेश्चन का आंसर, सोशलिस्ट के साथ साथ सेकुलर भी वर्ड यूज हुआ था, फ्रेटर्निटी भी वर्ड यूज हुआ था, पहली बार अमेंडमेंट हुआ था। बड़ा अच्छा क्वेश्चन। स्पेशल इकोनॉमिक जोन जो है पार्लियामेंट ने कौन से वर्ष में पास किया, बताइए। स्पेशल इकोनॉमिक जोन पार्लियामेंट ने कौन से वर्ष में पास किया, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कमेंट करिएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कौन से वर्ष में पास किया गया पार्लियामेंट के द्वारा। जरूर होगा मॉक टेस्ट, जरूर होगा, कल होगा लेकिन आज नहीं होगा। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, 2005 में स्पेशल इकोनॉमिक जोन 2005 में। अच्छा, पहला स्पेशल इकोनॉमिक जोन कहां पे बनाया गया था? अगर कह दे कि भाई भारत भर का जो सबसे पहला स्पेशल इकोनॉमिक जोन था वो कहां पे बनाया गया, तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बताइए। सबसे पहला भारत का स्पेशल इकोनॉमिक जोन कहां बनाया गया, सीधा सीधा सवाल है, बस एक ये क्वेश्चन आपसे मिल रहा है, ठीक है। आपसे कह रहा है कि भारत का सबसे पहला स्पेशल इकोनॉमिक जोन कहां पे बनाया गया, क्या आंसर है बताओ भाई, बताओ। अब किसी को पता है? पता नहीं। नोएडा में, नोएडा में बना था, नोएडा बना ही अब है, स्पेशल इकोनॉमिक जोन तो 2005 में बन गया, नोएडा डेवलप ही अब हो रहा है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताइएगा। देखो ध्यान रखना, ठीक है, आपको ये क्वेश्चन मिल सकता है, कांडला लोकेशन है गुजरात में, ठीक है, मिल सकता है ये क्वेश्चन आपको, ठीक है, ये क्वेश्चन आपको मिल सकता है, कांडला गुजरात में है, यहाँ पे बनाया गया था, ठीक है, क्वेश्चन आ सकता है, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है भाई, ठीक है। चलिए बताइए, लॉन्गेस्ट फ्रेश वाटर लेक ये आसान है अब। अच्छा ये दुनिया का पूछ रहा, ठीक है ठीक है, इंडिया का नहीं पूछ रहा, फिर भी <clears throat> बताओ आंसर क्या है इस क्वेश्चन। बेटा आज कुछ भी धोखा न दे, ठीक है, आज धोखा मत देना, उसके बाद मेहनत करना छोड़ दूंगा आपके ऊपर अगर आपने किसी ने भी मेहनत नहीं करी आज, ठीक है, सीधी बात कह रहा हूँ मैं, बहुत कुछ फ्री में लेके आता हूँ, आज दोबारा फ्री में लेके आ रहा हूँ, आपके भले के लिए लेके आ रहा हूँ, ठीक है।
उसको यूटिलाइज करो, take maximum out of it, ठीक है। मैं तीन घंटे का पता भी नहीं चलने दूंगा आपको कब निकल गए, और इतना ज्ञान दे दूंगा करंट अफेयर छूटेगा नहीं कोई भी। बस इतना ध्यान रखना, हर बच्चा एक एक बच्चा जुड़ना। ये जो ऊपर मैंने लिंक डाला है टॉप 500 का, एग्जैक्टली आठ बजे से रात के ग्यारह बजे तक ये चलेगी क्लास, ठीक है, और फ्री होगी, सबके लिए एंट्री है, ठीक है। आंसर क्या इस क्वेश्चन का? इस क्वेश्चन का आंसर तंगानिका लेक इस क्वेश्चन का आंसर है। ऐसे आपसे बैकाल लेक का भी क्वेश्चन आता है, विक्टोरिया बता रहे हो। लार्जेस्ट कॉफी प्रोड्यूसिंग स्टेट कौन सी है? कौन सी है? कुर्ग है ना, कुर्ग। कुर्ग में कौन सी लोकेशन है ऐसे पूछता है, ठीक है। आ, कौन सी हिल है बताइए, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर। बाबा बुदान हिल्स हैं, ठीक है, कहाँ पे है? कर्नाटका में, ठीक है। बाबा बुदान हिल्स है कहाँ पे? कर्नाटका में। एक और क्वेश्चन देखिए, हाँ बताइए इसमें से कौन सा सॉइल कंजर्वेशन का बढ़िया तरीका कौन सा है? बताइए बढ़िया तरीका कौन सा है, इस क्वेश्चन का आंसर बताइए क्या है इस क्वेश्चन का आंसर? सबसे बढ़िया बढ़िया तरीका कौन सा है, जल्दी से बताइए। दसो दसो सारे दसो। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताइए। चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर है शेल्टर बेल्ट। अब ना देखो शेल्टर बेल्ट जो है एक कॉमन तरीका अब आज के समय में सी लगा रहे मल्चिंग तो कैसे भी नहीं है, ठीक है। आंसर इस क्वेश्चन का शेल्टर बेल्ट लगाना जिससे सॉइल इरोजन जो है नहीं होता ज्यादा, ठीक है। तो मतलब कंजर्व, सॉइल को कंजर्व करने के लिए जरूरी है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा। अब 2004 का ओलंपिक्स कहाँ पे? वैसे अभी हमें ओलंपिक्स सारे पता है, इवन 24 का, 28 का ओलंपिक पता होना चाहिए, अभी जो हुआ टोक्यो में। 2004 का भी बताइए दो लगे हाथ। आंसर क्या है इस क्वेश्चन जल्दी से बताइए। चलो तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का जल्दी से बताइएगा, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? डियर अन्नपूर्णा, बेटा मैं आपका नाम अगर ना देख पाया हूँ ढंग से तो कोई दिक्कत नहीं, आ, होगा बिल्कुल होगा एफसीआई के लिए भी, है ना। आंसर क्या इस क्वेश्चन का? एथेंस ग्रीस। दुनिया का सबसे पहला जो मॉडर्न ओलंपिक्स हुआ था ये भी एथेंस ग्रीस में ही हुआ था, है ना, वही क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन है 2004 का भी। हाँ जी बताइए, आगरा की स्थापना किसने करी? ये भी क्वेश्चन फंसता है, फंसने को क्वेश्चन ये भी फंसता है, अच्छे से फंसेगा। आंसर क्या है? आंसर क्या है जल्दी से बताइए, ठीक है। तो कहता है आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, तो बच्चे लगाते हैं आगरा, फिर वो कहता है नहीं बच्चों आप गलत हो, आंसर इस क्वेश्चन का क्या है? सिकंदर लोदी, ठीक है, सिकंदर लोदी इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है। आंसर इस क्वेश्चन का सिकंदर लोदी, ठीक है। आगरा ने आ, अकबर ने किसकी स्थापना की बता, अकबर ने किसी शहर की स्थापना करी वो बता दो। चलो अकबर इसका आंसर नहीं है, अकबर किसी का तो होगा, ठीक है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, है ना, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? अकबर किसके थे, मतलब फाउंडर, फाउंडर किसके थे? आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? अच्छा तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? अकबर सिकंदर के थे, अच्छा <laughs> ठीक है ठीक है।
फतेहपुर सीकरी, फतेहपुर सीकरी। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? फतेहपुर सीकरी इस क्वेश्चन का आंसर है। Even Allahabad is the answer है ना, इलाहाबाद भी जो है इनके द्वारा बनाया गया था। बड़ा प्यारा क्वेश्चन, कारगिल वॉर के ऊपर एक कमेटी बिठाएगी, ठीक है, कारगिल वॉर के ऊपर एक कमेटी बिठाएगी, उस कमेटी की हेड कौन थे? थोड़ा डिफिकल्ट क्वेश्चन है, कारगिल वॉर के ऊपर क्वेश्चन भी आ सकता है। ऐतिहासिक कमेटी थी, ठीक है, ऐतिहासिक कमेटी थी तो आ सकता है, ठीक है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? ऐतिहासिक कमेटी थी तो आ सकता है आंसर। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? आंसर है के सुब्रमण्यम। और ये के सुब्रमण्यम भी बड़े प्रसिद्ध बहुत महत्वपूर्ण व्यक्ति रहे, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर ये है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, जब हम आंखें नेत्रदान करते हैं तो अपन लोग इसमें क्या दे सकते हैं? नेत्रदान में वही चीज दे सकते हैं ना, ठीक है, जिसकी वेसल्स ना हो, है ना, ब्लडलेस हो, वेसललेस हो। तो आंसर क्या इस क्वेश्चन है, क्या नेत्रदान में क्या दिया जाता है? कमेंट करिए इस क्वेश्चन का आंसर है ना। कारगिल युद्ध कब हुआ? 26 जुलाई को, उसको क्वेश्चन भी आता है इस तरीके का, मिलता है इस तरीके का। चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? बेटा सात बजे क्लास डेली हो रही है, बहुत सारे बच्चे सोच रहे हैं कि अब फ्री हो जाते हैं, नहीं अभी फ्री नहीं होना यार, छब्बीस तारीख सत्ताईस तारीख तक बढ़िया से करो। सत्ताईस तारीख के बाद भी तीन दिन कुछ होगा स्पेशल जो आपके काम आएगा बहुत, ठीक है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? कॉर्निया इस क्वेश्चन का आंसर है। एक और क्वेश्चन देखिएगा, फिरोज शाह कोटला स्टेडियम, वैसे ही फिरोज शाह कोटला स्टेडियम का नाम अब अरुण जेटली स्टेडियम है, अरुण जेटली जी की मृत्यु हो चुकी है, ठीक है, तो उनके नाम पे रखा गया, ये दिल्ली में है, बड़ा प्रसिद्ध है, ठीक है, दिल्ली में इस पे बहुत मैच होते हैं, ठीक है। अरुण जेटली स्टेडियम है वैसे आज के समय में। दरोगा सिस्टम भारत में लॉर्ड कॉर्नवालिस ने लगाया, कौन से वर्ष में? फंसने वाला क्वेश्चन है, ठीक है। आंसर क्या इस क्वेश्चन का? दरोगा सिस्टम, वैसे आज के समय में हम जो सिस्टम देखते हैं वो है तो दरोगा सिस्टम ही, ठीक है, दरोगा सिस्टम ही है। वैसे हमने कुछ जगह पे कमिश्नरेट सिस्टम कर दिया है, कुछ जगह दरोगा सिस्टम चल रहा है, ठीक है, है ना। आंसर क्या इस क्वेश्चन का? दरोगा जी वाला, गंगा जल वाले दरोगा जी। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? जल्दी से कमेंट करिएगा, आंसर क्या है कमेंट करिए, बताइए। चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? इस क्वेश्चन का आंसर है सत्रह नौ दो, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, सत्रह नौ दो इस क्वेश्चन का आंसर। अरुणाचल प्रदेश की कैपिटल, कुछ ज्यादा ही आसान क्वेश्चन हो गया, बता ही दो अब इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। अरुणाचल प्रदेश की कैपिटल कौन सी है? हाँ बिल्कुल भेजेंगे, टेलीग्राम पे भी लिंक आएगा। देखो मैं बस इतना कहूँगा, टेलीग्राम पे आप जुड़ते ही हो, अमन सर wifistudy पे जुड़ जाना, सर्च कर लेना अमन सर wifistudy, उसमें भी लिंक आएगा। ऊपर जो आप देख रहे हैं ना wifistudy ने एक लिंक पिन कर रखा है टॉप 500, ये भी उसी का लिंक है। एंट्री के लिए फ्री कोड है LIVEAMAN, ठीक है, लाइव अमन फ्री कोड है, बस इतना ध्यान रखना। कोड फ्री के लिए, एंट्री फ्री करने के लिए लाइव अमन कोड है, इससे आपका एंट्री फ्री हो जाएगा। ठीक है, आंसर इस क्वेश्चन का ईटानगर, ईटानगर इस क्वेश्चन का आंसर। आ, ये नहीं करना क्वेश्चन, फालतू क्वेश्चन है। महाबलीपुरम के फाउंडर कौन थे, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? महाबलीपुरम के फाउंडर कौन, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? ठीक है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? ठीक है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? महाबलीपुरम के फाउंडर कौन है, इस क्वेश्चन का आंसर है नरसिंह वर्मन। नरसिंह वर्मन है। देखो वैसे महाबलीपुरम जो है किससे संबंधित है? तमिल जो है चोला जो है उनसे संबंधित है, लेकिन आंसर राजा राजा चोला नहीं है। ठीक है, आंसर नरसिंह वर्मन है। ठीक है, ये फंसने वाला क्वेश्चन है, ध्यान रखना, क्योंकि जब महाबलीपुरम आता है अपने दिमाग में आता है हम चोला लगा के आ जाएं, हम कुछ ना कुछ राजा राजा चोला लगा देंगे, नरसिंह चोला लगा देंगे, बट आंसर दोस्तों ध्यान रखना नरसिंह वर्मन है इस क्वेश्चन का आंसर। ठीक है, चलिए एक और question, founder of Wahhabi movement, Wahhabi movement के फाउंडर कौन? कमेंट करिए आंसर क्या इस क्वेश्चन का, who is the founder of Wahhabi movement, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? ठीक है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? सब फंसने वाले ही क्वेश्चन है, क्यारा का कहना है। बिल्कुल, देखो जो फंसा हुआ है तो वो दोबारा भी फंस सकता है, समझ रहे हो मैं क्या कहना चाहता हूँ? ठीक है, ये पेपर आया हुआ क्वेश्चन है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, तो वही दोबारा भी आ सकता है यार, ध्यान रखो। ठीक है, समझदार को इशारा काफी। सईद अहमद इस क्वेश्चन का आंसर है। ठीक है, सईद अहमद के द्वारा जो है वहाबी मूवमेंट की स्थापना की गई थी। एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बताइए। First to use the artillery in warfare, very very important, ये आर्टिलरी की वजह से ये बंदा जीता था। ठीक है, इसके दोस्त गए थे, दोस्त क्या, इनके दोस्त एक चोर थे, घूमे फिरे पूरी दुनिया घूमे, और बड़े बड़े जो शासक हुआ करते हैं ना, एकदम बड़े बड़े शासक जो, उनसे आर्टिलरी का कंसेप्ट ले आए, और इस वजह से आर्टिलरी बाबर के पास आई। बाबर ने क्या किया, उससे इब्राहिम लोदी को हराया, बैटल ऑफ पानीपत, आर्टिलरी के जोर पे जीता गया। ठीक है, चलिए एक और क्वेश्चन। नहीं तो बाबर हारा हुआ था, बिल्कुल हारा हुआ था, इब्राहिम लोदी से बाय फुट लड़ना आसान थोड़ी था। ठीक है, बाय फुट लड़ना आसान नहीं, इन्फेंट्री जो है इब्राहिम लोदी की बहुत ज्यादा थी, आर्टिलरी की वजह से ऐसा हूँ। Official first governor of India छोड़ेंगे इस क्वेश्चन का, बताइए कितनी डायनेस्टी दिल्ली सल्तनत में, मतलब दिल्ली सल्तनत की कितनी डायनेस्टी रही? बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, दिल्ली सल्तनत की कितनी डायनेस्टी रही, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है आंसर जल्दी से बताएं, कमेंट करें, जल्दी से बताएं आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। चलो तो जी इस क्वेश्चन का आंसर है सात बजे बिल्कुल क्लास हो रही है, रेगुलर हो रही है। कि-, किस दिन छोड़ी है? सुबह नौ बजे कब छोड़ी है क्लास? स्टैटिक जी के होता नहीं है, वन शॉट होगा कल सुबह, है ना, क्लास हो रही है सारी। चलो पांच सल्तनत रही जिसमें सबसे पहला गुलाम वंश आया, ठीक है, ऐसे ही लोधी वंश सबसे लास्ट था, बीच में छोटे छोटे वंश, सईद वंश एंड ऑल। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, ये इमेज कब लगी? हाँ वैसे एसएससी जीडी की सुबह नौ बजे तैयारी हो रही, काम बढ़िया इमेज लग गई। बताइए which of the following battle Mughal emperor defeated sannyasis को मुगल एम्परर ने कब हराया? जल्दी से बताइए कौन सी बैटल में? अच्छा क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? ठीक है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताइएगा। चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? अच्छा क्वेश्चन है, ऑलमोस्ट हमने कंटेंट कवर करा है। अब हम आपको सात मिनट का वक्त दे रहे हैं, सारे ऊपर वाला हो गया ये ऑलमोस्ट क्वेश्चन। आंसर है बैटल ऑफ थानेश्वर। अब मैं आपको सात मिनट का वक्त दे रहा हूं। वक्त क्या है कि आपकी इच्छा है, हम तो बस आपके लिए एफर्ट्स कर रहे हैं, ठीक है। ये मैं आपको मैराथन अभी स्टार्ट करा रहा हूं आठ बजे, ठीक है। कितने बजे? आठ बजे। ऊपर लिखा हुआ है टॉप 500 करंट अफेयर का लिंक, ठीक है, लिंक है ऊपर, लिंक को ओपन करो, लाइव अमन कोड यूज करो और क्लास के ऊपर, ठीक है, आ जाओ। मैं आपको जो पढ़ा दूंगा ना भाई, इससे बाहर करंट अफेयर नहीं आएगा कोई भी एग्जाम हो। जो मैं आज पढ़ा दूंगा, मैं आज पूरा करंट अफेयर पढ़ाऊंगा। आज मैं ठान के बैठा हूं, कितने भी बच्चा आए मुझे मैटर नहीं करता, मैं आज जो बच्चा आ गया उसका करंट अफेयर कवर करवाऊंगा। यही लिंक टेलीग्राम पे भी अवेलेबल होगा, अमन सर wifistudy पे, आप वहां से भी जुड़ सकते हो। लेकिन भाई अत्यंत लाभदायी क्लास है, जुड़ना ठीक है जरूरी है, जुड़ना जरूरी है। पॉइंट क्या है? जुड़ना जरूरी है, ठीक है, ध्यान रखना, जुड़ना बहुत ज्यादा जरूरी है। कोई भी बच्चा मिस मत करना इस क्लास को, इससे बेहतरीन क्लास और नहीं हो सकती, ठीक है। मेरा टेलीग्राम चैनल सर्च करो अमन सर wifistudy. मिलते हैं आप सभी से। इसको एंटर करने के लिए कोड चाहिए, लाइव अमन कोड। ये लाइव अमन कोड से एंट्री होगी, वो देख लेना, ठीक है। मिलते हैं आप सभी से दो मिनट में, दो से चार मिनट में स्टार्ट कर रहे हैं। सारे के बच्चे शेयर भी करते हैं ना, लिंक जो आएगा ना सभी जगह शेयर करके आना बढ़िया से, ठीक है। मिलते हैं आप सभी से पांच मिनट में, हार्डली।